ओम शांति। आज दिनांक 19 November 2022, प्रातः मुरली बाप दादा मधुबन। बाबा बोले, मीठे बच्चे, पतित पावन बाप आए हैं, पावन बनाकर पावन दुनिया का वर्षा देने। पावन बनने वालों को ही सदगति प्राप्त होती है। मीठे बच्चे, पतित पावन बाप आए हैं, पावन बनाकर पावन दुनिया का वर्षा देने, पावन बनने वालों को ही सदगति प्राप्त होती है। सदगति अर्थात सतयुग की बादशाही, सदगति अर्थात पावन दुनिया का मालिक बनना, पवित्र बनकर पवित्र दुनिया का मालिक जो बच्चे बनने का पुरुषार्थ करते हैं, बाबा कहते वे बच्चे पावन बनते हैं। पावन बनकर बाबा से वर्षा लेते हैं और फिर पावन दुनिया का मालिक बनते हैं। अर्थात पावन बनने वालों को ही बाबा आकर सदगति प्रदान कराते हैं। क्योंकि यहाँ तो बाबा अमृत भी पिलाते और वर्षा भी देते हैं। कहते हैं पवित्र बनो तो पवित्र दुनिया के मालिक बनेंगे। बाबा कहते हद के बाप में और बेहद के बाप में कितना फर्क है। हद के बाप कहते शादी करो तो वर्षा मिलेगा, बेहद का बाबा कहता पवित्र बनो तो वर्षा मिलेगा। अर्थात जो बच्चे पावन बनते हैं उन्हें ही बाबा सदगति प्रदान करते हैं, उन्हीं के लिए गायन है सदगति दाता। प्रश्न किया बाबा ने, भोगी जीवन योगी जीवन में परिवर्तन होने का मुख्य आधार क्या है? भोगी जीवन योगी जीवन में परिवर्तन होने का मुख्य आधार क्या है? उत्तर में बाबा कहते निश्चय। जब तक निश्चय नहीं कि हमको पढ़ाने वाला स्वयं बेहद का बाप है, तब तक ना योग लगेगा ना पढ़ाई ही पढ़ सकेंगे, भोगी के भोगी रह जाएंगे। कई बच्चे क्लास में आते हैं लेकिन पढ़ाने वाले पर निश्चय नहीं, समझते हैं हाँ कोई शक्ति है लेकिन निराकार shiv baba पढ़ाते हैं, यह कैसे हो सकता है? यह तो नई बात है। ऐसे पत्थर बुद्धि बच्चे परिवर्तन नहीं हो सकते।
अर्थात बाबा आज हम बच्चों को परिवर्तन का आधार बताते। जो बच्चे एक बाप पर निश्चय बुद्धि हो जाते हैं, जिन्हें यह निश्चय हो जाता है कि निराकार परमात्मा हमें पढ़ा रहा है, वे ही बच्चे योग लगा सकते हैं। अर्थात जो अच्छी रीति स्वयं को जानते, बाबा को पहचानते, उन बच्चों का योग लगेगा। और जो बच्चे संशय बुद्धि रहते कि कैसे बाबा आता है, कैसे पढ़ाता है, यह निश्चय ना होने के कारण बाबा कहते भोगी के भोगी बने रह जाते हैं। गीत सुनाया बाबा ने, ओम नमो शिवाय, ओम शांति। बच्चे यह तो समझ गए हैं कि shiv baba हमको समझाते हैं, घड़ी घड़ी तो नहीं कहेंगे भगवानुवाच। यह तो कायदा नहीं कि घड़ी घड़ी अपनी महिमा करनी है। shiv baba जो सबका बाप है, वह हम बच्चों को बैठ समझाते हैं। भविष्य 21 जन्मों के लिए अटल अखंड देवीय स्वराज्य प्राप्त कराते हैं। जैसे स्कूल अथवा कॉलेज में बच्चे जानते हैं कि टीचर हमें आप समान बैरिस्टर बना रहे हैं, एम ऑब्जेक्ट है। बाकी सत्संगों में जो जाते हैं वे शास्त्र आदि सुनने के लिए, उससे तो कुछ मिलता नहीं। बाबा कहते बाकी सत्संगों में जो जाते हैं वेद शास्त्र आदि सुनने के लिए, उससे तो कुछ भी मिलता नहीं है। इसलिए टीचर फिर भी अच्छे होते हैं जो शरीर निर्वाह अर्थ कोई जिस्मानी विद्या सिखलाते हैं जिससे आजीविका होती है। बाकी सब दुर्गति ही करते हैं। बच्चे शादी ना करना चाहें तो बाप कहेगा कि वर्षा नहीं मिलेगा, जहां चाहे वहां चले जाओ। यहां तो बाप अमृत पिलाते हैं और वर्षा भी देते हैं। कहते हैं कि पवित्र बनो तो पवित्र दुनिया का मालिक बनेंगे। कितना फर्क है हद के बाप और बेहद के बाप में। वह रात में ले जाते हैं, यह दिन में ले जाते हैं। यह है ही पतित पावन। कहते भी हैं कि सदगति दाता एक है जो आकर सबकी सदगति करते हैं। फिर दुर्गति किसने की यह नहीं जानते। बाप समझाते हैं सब आसुरी मत वाले हैं, यहां आते हैं असुरों। बाबा कहते यहां आते हैं असुर से देवता बनने। यह इंद्रप्रस्थ है। कई असुर भी छिपकर आए बैठते हैं।
सब सेंटर्स पर ऐसे छिपे असुर विकारी बहुत आते हैं, फिर घर में जाकर विष पीते हैं। दो काम तो चल ना सके, वह पत्थर बुद्धि बन पड़ते हैं। बाप को पहचानते ही नहीं, निश्चय बिल्कुल ही नहीं कि हमको बेहद का बाप पढ़ाते हैं। ऐसे ही आकर बैठ जाते हैं तो ना योग लगेगा ना पढ़ाई ही पढ़ सकते। भोगी के भोगी हो, ही होंगे। बाबा कहते भोगी के भोगी ही होंगे। बहुत समझते हैं कि कोई शक्ति है बस। निराकार shiv baba कैसे आ सकता? कोई शास्त्र में भी लिखा हुआ नहीं है। यह है नई बातें। गाते भी हैं शिव जयंती, परंतु पत्थर बुद्धि होने कारण समझते नहीं है। शिव है तब तो सब भक्त याद करते हैं, कहते भी हैं शिवाय नमो। समझते हैं वह परम धाम में रहते हैं। हमारा बाप भी है परम पिता, तो वह सबका फादर होगा ना। बाबा कहते वह बाप भी है परम पिता, तो वह सबका फादर हो गया ना। भारत में ऐसे भी हैं जो फादर को नहीं मानते। मनुष्यों को समझाना बहुत मुश्किल है। मनुष्य तो यह भी नहीं समझते कि अभी दुर्गति का समय चल रहा है। भक्ति मार्ग में पहले अव्यभिचारी भक्ति थी, अब व्यभिचारी बन गई है। व्यभिचारी भक्ति और अव्यभिचारी में कितना अंतर है? वह पाप आत्मा, वह पुण्यात्मा। अव्यभिचारी भक्ति ही सच्ची भक्ति। उस समय यानी द्वापर में मनुष्य सुखी भी रहते हैं, धन दौलत आदि सब रहता है। कलयुग में जास्ती दुर्गति को पाते हैं। बाबा कहते जब व्यभिचारी भक्ति में आते हैं तब विकारी भी बहुत बनते जाते हैं। दिन प्रतिदिन विकार भी जोर भरते जाते हैं। पहले सतो प्रधान विकार थे, तो अभी तमो प्रधान विकार है। सब बिल्कुल ही तमो प्रधान है। घर घर में कितने झगड़े हैं। shiv baba बैठ बच्चों को समझाते हैं। श्री कृष्ण तो बाप नहीं ठहरा, कोई की भी बायोग्राफी नहीं जानते। यह है पतित पावन। परम पिता परमात्मा को मानते हैं कि वह ज्ञान का सागर है। यानी बाबा कहते पानी का सागर थोड़े ही पतित पावन नॉलेजफुल है।
मनुष्य तो पानी के सागर से निकली हुई पानी की नदियों को पतित पावनी समझ लेते हैं। उनसे पूछना चाहिए कि जैसे गीता के भगवान का ऑक्यूपेशन पूछा जाता है, निराकार परम पिता परमात्मा है रचयिता और कृष्ण है रचना। अब बताओ गीता का भगवान कौन? भगवान तो एक को ही कहेंगे, फिर व्यास को भगवान कैसे कह सकते? तो ऐसे ऐसे प्रश्न पूछने चाहिए। पतित पावन परम पिता परमात्मा ज्ञान का सागर है, उनसे यह ज्ञान गंगाएँ कैसे निकली हैं? बाबा कहते पतित पावन परम पिता परमात्मा ज्ञान का सागर है, उनसे यह ज्ञान गंगाएँ कैसे निकलती हैं? परम पिता परमात्मा ब्रह्मा मुख कमल द्वारा ब्राह्मण मुख वंशावली रचते हैं, उन्हों को ब्रह्मा मुख से ज्ञान मिल रहा है जिससे सदगति को पाते हैं। अब पानी के सागर से पावन बनते हैं वह ज्ञान सागर से। पानी से मनुष्य तो पावन हो ना सके, तो यह पहेली भी पूछनी पड़े। इनको पूछने से पावन दुनिया का मालिक बन सकते हैं। बुलाते तो उनको ही है कि हे पतित पावन सीताराम। फिर गंगा में स्नान आदि करते हैं तो यह पहेली भी ऐड करनी चाहिए। समय पर हर एक चीज सौंपती है। जैसे वो गीता भगवान, बाबा कहते जैसे वो गीता के भगवान वाली पहेली है वैसे यह भी पहेली है। ख्याल चलते तो है ना? क्या ऐसी चीजें बनाएँ जो मनुष्य सदैव अपने पास यादगार रखे? अच्छी चीजें होंगी तो अपने पास रखेंगे, कागज आदि तो फेंक देते हैं। देवताओं की अच्छी चीज होगी तो वह फाड़ेंगे नहीं। सर्विस की प्रैक्टिस वालों का सारा दिन विचार सागर मंथन चलता रहेगा और काम करके दिखाएँगे। सिर्फ कहना नहीं है कि ऐसा करना चाहिए। यह किसको कहते हो? बाबा करेगा वह बच्चे करेंगे। बोलो कौन? बाप तो डायरेक्शन देते हैं, ऐसे अच्छे चित्र कैलेंडर छपवाओ, त्रिमूर्ति शिव के कैलेंडर निकलने चाहिए।
बाबा कहते त्रिमूर्ति शिव जयंती कहना राइट है, सिर्फ शिव जयंती कहना रॉन्ग है। एक बच्चे की दिल है त्रिमूर्ति शिव जयंती का कैलेंडर बनवावे, सो भी रंगीन। त्रिमूर्ति से समझानी अच्छी मिलती है। बाबा लॉकेट भी इसलिए बनवाते हैं कि उस उनसे अच्छा समझ समझा सकते हैं। ब्रह्मा द्वारा shiv baba सदगति करते हैं, तो जो मेहनत करता है वही विष्णुपुरी का मालिक बनता है। बाकी जो ज्ञान नहीं लेते उनका विनाश हो जाता है। वह सजाएं भी खाते हैं, पद भी नहीं पाते। भगत भगवान को याद करते हैं, परंतु जब भगवान आते हैं तब कितने थोड़े उन्हें पहचान कर उनका बनते हैं। कोटों में कोई जो मुक्ति के लिए पुरुषार्थ करते हैं वह पद अच्छा पा नहीं सकेंगे, विकर्म विनाश नहीं होंगे। इसलिए साक्षात्कार कराया था। धर्म स्थापक भी आते हैं दृष्टि लेने। याद करते करते विकर्म विनाश करते जाएं तो ऊंच पद पा सकते हैं। और धर्म वाले भी आएंगे सो भी पिछाड़ी में। जो बड़े होंगे ऐसे नहीं कि अभी का पोप आएगा, ना ना, पहले नंबर का पोप जो अभी अंतिम जन्म में है वह आएगा। हिसाब है बड़ा भारी। अब यह कुंभ का मेला है। यह सब भक्ति मार्ग की सामग्री है। जब दुर्गति को पाने का पूरा ग्रहण लग जाता है तब बाप आकर सोलह कला संपूर्ण बनाते। ग्रहण को स्वदर्शन चक्र से निकाला जाता है। यह जो अपना गोला है उसमें नीचे लिखना चाहिए यह है स्वदर्शन चक्र। यह बहुत अच्छी चीज है। यह ईश्वरीय कोट ऑफ आर्म्स है। यह तो ईश्वरीय बातें हैं। स्लाइड जो बना रहे हैं उनके लिए भी बाबा समझानी देते रहते हैं। अगर समझो वो मुरली ना सुने तो डायरेक्शन अमल में ला ना सके। मुरली तो रोज पढ़नी चाहिए। सर्विस में जो है उनको एक्ट में आना चाहिए। त्रिमूर्ति का भी स्लाइड बनाते हैं, उनमें अक्षर बहुत अच्छे हैं। स्थापना और विनाश, दो गोले भी चाहिए। यह नरक, यह स्वर्ग, यह आज का भारत और कल का भारत। बाप सेकंड में जीवन मुक्ति देने वाला बैठा है।
बाबा को पहचाना निश्चय हुआ बस। जीवन मुक्ति को पाने का पुरुषार्थ चल पड़ा। जन्म तो लिया ना, बाप से पूरा वर्षा लेना है, फिर विकार की मांग नहीं कर सकते। बाप कहते हैं भ्रष्टाचारी को वर्षा मिल ना सके। प्रैक्टिकल में इनका ब्रह्मा का ही मिसाल देखा ना। बाबा कहते प्रैक्टिकल में इनका अर्थात ब्रह्मा का ही मिसाल देखा ना, ऐसे बहुत मुश्किल निकलते हैं। अपनी इज्जत आदि भी बहुत देखते हैं ना। क्रिएटर बाप है, सबको उनकी आज्ञा पर चलना है। तुम भी श्रीमत पर नहीं चलते तो बाबा कहते तुम भी श्रीमत पर नहीं चलते हो तो पद भ्रष्ट हो जाता है। बाप कहते हैं इस ज्ञान मार्ग में नष्टो मोह अच्छा चाहिए। बाबा की आज्ञा मिली हुई है, जो बच्चे आज्ञाकारी नहीं वह कपूत ठहरे, वह बच्चा बच्चा नहीं। पवित्रता की आज्ञा तो अच्छी है ना। राजयोग तो बाप अभी सिखलाते हैं, मनुष्य तो बेचारे समझते नहीं। बच्चों में भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार समझते हैं। बाप इतना डायरेक्शन देते हैं, कोई बच्चे मुश्किल करके दिखाते हैं। बाप कहते हैं त्रिमूर्ति का कैलेंडर बनाना है, सारा मददगार है त्रिमूर्ति शिव के चित्र पर लिखा हुआ है ब्रह्मा द्वारा स्थापना। जरूर shiv baba स्वर्ग की स्थापना करेंगे ना। कलयुग आसुरी राज्य का विनाश होगा। आसुरी राज्य में कितने ढेर हैं, देवी राज्य में कितने थोड़े हैं। लिखा हुआ भी है कि अनेक धर्मों का विनाश, एक सत्य धर्म की स्थापना। बाबा कहते हैं मैं कितना श्रृंगारता हूं, फिर भी सुधरते नहीं हैं, उल्टा सुल्टा बोलते रहते हैं। यहाँ बाबा कहते हैं देह सहित जो कुछ है सब कुछ भूल मामेकम याद करो, अपनी देह में भी ना फंसो। किसकी देह में फंसने से गिर पड़ते हैं। जैसे मम्मा की देह से प्यार था तो मम्मा के जाने के बाद कितने मर गए, क्योंकि नाम रूप में फंसे हुए थे। बाप कितना कहते हैं कि देह अभिमानी मत बनो, मामे कम याद करो। तुम इस ब्रह्मा के शरीर को भी याद नहीं करो। शरीर को याद करने से पूरा ज्ञान उठा नहीं सकते। देही अभिमानी बनने में बहुत मेहनत है।
बाप की याद में रहना है। यह बहुत डिफिकल्ट है। ज्ञान तो बहुत अच्छा अच्छा सुनाते हैं, योग में मुश्किल रहते हैं। जितना रुस्तम उतना माया के तूफान आएंगे। किसी ना किसी के नाम रूप में फंस धोखा खा लेते हैं। इसमें बड़ी खबरदारी चाहिए। योग में ही बड़ी मेहनत है। नॉलेज तो सहज है, योग में ही घड़ी घड़ी भूल जाते हैं। इसलिए बाप कहते हैं विकर्माजीत कैसे बनेंगे? योग में रहो तो पाप भी नहीं होंगे, नहीं तो सौ गुना हो जाएगा। यहाँ तो खुद धर्मराज और बाप दोनों साथ हैं, इसलिए खुद कहते हैं कि बाप के आगे कोई पाप नहीं करना, नहीं तो सौ गुना दंड पड़ जाएगा। योग से ही विकर्माजीत बनना है। स्वदर्शन चक्र को जानना सहज है। इस गोले के नीचे लिखना है चक्र, ना कि चरखा। बाबा युक्तियां तो बहुत बतलाते हैं, बच्चों को एक्ट में आना है। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा कहते पहली पॉइंट, किसी भी देहधारी के नाम रूप में अटकना नहीं है, अपनी देह में भी नहीं फंसना है। इसमें बहुत खबरदारी चाहिए। किसी भी देहधारी के नाम रूप में अटकना नहीं है, अपनी देह में भी नहीं फंसना है। इसमें बहुत खबरदारी रखनी है। दूसरी पॉइंट बाबा कहते ज्ञान मार्ग में नष्टो मोहा जरूर बनना है, पवित्रता की आज्ञा माननी है और दूसरों को भी पवित्र बनाने की युक्ति रचनी है। ज्ञान मार्ग में नष्टो मोहा जरूर बनना है, पवित्रता की आज्ञा माननी है और दूसरों को भी पवित्र बनाने की युक्ति रचनी है। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा बोले सर्व विकारों के अंश का भी त्याग कर संपूर्ण पवित्र बनने वाले नंबर वन विजयी भव। सर्व विकारों के अंश का भी त्याग कर संपूर्ण पवित्र बनने वाले नंबर वन विजयी भव।
डिटेल में बाबा समझाते, संपूर्ण पवित्र वह है जिसमें अपवित्रता का अंश मात्र भी ना हो। पवित्रता ही ब्राह्मण जीवन की पर्सनैलिटी है। यह पर्सनैलिटी ही सेवा में सहज सफलता दिलाती है। लेकिन यदि एक भी विकार का अंश है तो दूसरे साथी भी उसके साथ जरूर होंगे। जैसे पवित्रता के साथ सुख शांति है, ऐसे अपवित्रता के साथ पांचों विकारों का गहरा संबंध है। इसलिए एक भी विकार का अंश न रहे तब नंबर वन विजयी बनेंगे। स्लोगन में बाबा कहते, हिम्मत का एक कदम। बाबा कहते, हिम्मत का एक कदम रखो तो हजार गुणा मदद मिल जाएगी। हिम्मत का एक कदम रखो तो हजार गुणा मदद मिल जाएगी। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।